वाह भाई वाह, दिल को आनंद ही आ गया ये वाली न्यूज सुनकर। supreme court ने sedition को होल्ड पर रख दिया है। अगर किसी पॉइंट ऑफ व्यू से और डाटा के हिसाब से आप देखोगे ना, तो supreme court ने बीजेपी सरकार का सबसे बड़ा हथियार छीन लिया है। मैं इतना खुश क्यों हूं और ये sedition क्या है और बीजेपी सरकार इसको कैसे यूज करती आ रही है। दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Social Talks By Gourav. Mainstream media इसको कभी भी कवर नहीं करेगी, मजबूर है शायद, लेकिन हम है ना, हम खड़े हैं यहाँ पर, हम कवर करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं ये sedition है क्या। इंडियन पीनल कोड सेक्शन 124 ए, अगर आप सरकार के खिलाफ कुछ भी ऐसा कह देते हैं जिससे नफरत की भावना पैदा हो सकती है, अगर आप बोल कर कहते हैं, लिख कर कहते हैं, आजकल तो Social मीडिया पर अगर आप पोस्ट कर देते हैं उससे भी आपको sedition के चार्जेस लग सकते हैं। तो 124 ए के तहत आपको 3 साल तक की सजा हो सकती है। इसकी शुरुआत अंग्रेजों ने की थी। 1837 में थॉमस नाम के एक अंग्रेज ने इसका ड्राफ्ट सबके सामने पेश किया था कि हाँ, इस तरह का भी एक लॉ होना चाहिए, और 1860 में इसको लॉ बना दिया गया कि हाँ, sedition एक कानून है, एक धारा है। बेसिकली अंग्रेजों के द्वारा ये इसीलिए बनाया गया था क्योंकि उस टाइम पर रिवोल्ट का टाइम था। आप देखेंगे 1857 का रिवोल्ट हुआ था। उस टाइम पर अंग्रेजों के खिलाफ लोग कुछ ज्यादा ही हो गए थे। उनकी आवाज दबाने के लिए, हम भारतीयों की आवाज दबाने के लिए, ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूं, हम भारतीयों की आवाज दबाने के लिए इस लॉ का निर्माण किया गया था। और ये प्रोसीजर 2014 के बाद एक बार फिर से उभार ले रहा है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कैसे। इंडियन नेशनल मूवमेंट के बड़े-बड़े क्रांतिकारी जैसे महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक भी इस sedition के बहुत मेनली विक्टिम्स थे। उनको भी अरेस्ट किया गया था sedition के बेसिस पर। लेकिन 2014 के बाद, यानी मोदी सरकार जब से पावर में आई है, उसके बाद फिर से एक उछाल दिखाई दिया है sedition के चार्जेस में। मोदी जी लगातार ये कहते आए हैं कि criticism is key for democracy. 2015 में भी कहा था और 2017 में मन की बात में भी उन्होंने कहा था कि constructive criticism is good for democracy. लेकिन अगर आप डाटा उठाकर देखेंगे तो कहीं दूर दूर तक भी आपको यह नजर नहीं आएगा कि बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी ये मानती है कि क्रिटिसिज्म डेमोक्रेसी के लिए अच्छा है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने 2019 और 2020 में यह दिखाया था कि sedition के चार्जेस दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं। देखिए 2010 से लेकर अब तक लगभग 11,000 sedition के चार्जेस हैं और इन 11,000 में से पैंसठ परसेंट sedition के चार्जेस लगे हैं जब से बीजेपी सरकार पावर में आई है। यानी आप सरकार के खिलाफ कुछ भी छोटा मोटा बोल दीजिए, कोई पोस्ट कर दीजिए, आप पर चार्ज ठोक दिया जाएगा sedition, कि ये व्यक्ति सरकार को डीफेम करने की कोशिश कर रहा है, नफरत फैलाने की कोशिश कर रहा है। ऐसा मैं नहीं बोल रहा दोस्तों, डाटा ही बता रहा है ऐसा। और अगर अब भी आप नहीं समझ पाएंगे, अब भी आप कमेंट में मोदी, योगी, कांग्रेस, राहुल गांधी करेंगे तो आपसे बड़ा गवार कोई नहीं है। और sedition के चार्जेस ज्यादातर लगाए गए हैं अपोजिशन के politicians पर, journalists पर और इवन स्टूडेंट्स, छात्रों तक को नहीं छोड़ा गया है। जब जब बीजेपी सरकार को क्रिटिसाइज किया गया है तब तब बीजेपी सरकार ने इस sedition को as a tool of harassment use किया है। देखिए, मान लीजिए आप पर sedition के चार्ज लगा दिए गए हैं, मैं अपना ही एग्जांपल ले लेता हूं, मुझ पर sedition के चार्ज लगा दिए गए। अब होना जाना तो कुछ नहीं है, लेकिन मेरे कोर्ट के चक्कर तो कटेंगे ना, मुझे कोर्ट जाना पड़ेगा, एफआईआर मेरे नाम से कट जाएगी, बहुत सारी चीजें हो जाएंगी, तो फिजिकली हरासमेंट तो होगी ही। तो जब जब बीजेपी सरकार को क्रिटिसाइज किया गया तब तब इस sedition को उन्होंने as a tool of harassment use किया है। पिछले 10 साल में 405 लोगों के खिलाफ sedition के केसेस हुए हैं। 95%, पिचानवे परसेंट 2014 के बाद हुए हैं। और इन 405 केसेस में से एक सौ उनचास केस हुए हैं जिन लोगों ने मोदी जी के खिलाफ कुछ कहा है, और 144 केस हुए हैं जिन्होंने योगी जी के खिलाफ कुछ कहा है। तो ये डाटा देखने के बाद तो मुझे नहीं लगता कि बीजेपी को कहीं से भी क्रिटिसिज्म एक डेमोक्रेसी का की फीचर लगता है। 2014 से लेकर 2020 के बीच में 28% sedition के केसेस बढ़ गए हैं। ये स्टेट वाइज sedition के केसेस का ग्राफ है और इन पांचों स्टेट्स में बीजेपी का राज है। 2016 से लेकर 2019 के बीच 160% sedition के केसेस बढ़े हैं हमारे देश में, जिनमें से 21 केसेस को तो तुरंत बंद कर दिया गया due to lack of evidence. गवार इंसान है, ठीक है, कुछ भी मान लीजिए हर्ट, कोई भी एग्जांपल ले लीजिए, एक्स वाई जेड कोई भी नेता है, कुछ भी थोड़ा सा बुरा लग गया, अपने वकील को बुलाएंगे, हाँ भाई क्या कर सकते हैं। और वकील समझदार है सर, और तो कुछ कर नहीं सकते, एक sedition का चार्ज लगा सकते हैं, भाई जो कर सकते हैं लगा दो। इस साइकोलॉजी के साथ चल रहे हैं नेता। अब दोस्तों ये देखा गया कि इसका तो काफी मिसयूज हो रहा है, बड़े-बड़े politicians, बड़े-बड़े पत्रकार इसके शिकार हुए हैं। तो ह्यूमन राइट्स और कुछ सिविल राइट्स वालों ने यह सवाल उठाया कि क्या जरूरत है इस sedition की, ऐसा कानून जिसने हमारी आजादी के टाइम पर भी हमारी वॉइसेस को दबाने की कोशिश की, महात्मा गांधी जैसे व्यक्ति इसके प्राइम विक्टिम्स रहे, और एक डेमोक्रेटिक कंट्री में इसकी जरूरत क्या है।
तो supreme court ने अब यह कहा कि हम इस कानून को रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि इसको हटाया जाए या नहीं हटाया जाए, लेकिन जब तक हम रिव्यू करेंगे तब तक ये होल्ड पर रहेगा। यानी अब sedition के केस के थ्रू आप पर कोई भी एफआईआर नहीं हो सकती। और अगर आप पर sedition के केस के थ्रू पहले ही एफआईआर हो चुकी है और आप अरेस्ट हो चुके हैं तो आप बेल के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, मैं पर्सनली काफी खुश क्यों हूं इस डिसीजन से, जैसा मैंने आपको डाटा बताया ना, बीजेपी क्रिटिसिज्म को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर रही है। आप छोटी सी पोस्ट कर दीजिए, उसको तुरंत ही धार्मिक सोच से जोड़ दिया जाता है कि तुम पाकिस्तान चले जाओ, ठीक है, इस देश में तुम्हें क्यों रहना है, यहां से भाग जाओ, देशद्रोही हो तुम, गद्दार हो तुम। इसको बनाने वाले ब्रिटिशर्स थे और आज ब्रिटिशर्स खुद अपने देश में इस कानून को लागू नहीं कर रहे हैं, खुद उनके देश में sedition लागू नहीं है। और हमारे देश की फूटी किस्मत देखिए, ब्रिटिश कानून बनाकर गए हैं और अब भी वो कंटिन्यू हो रहा है। मैं तो ये उम्मीद करता हूं कि इसको supreme court बिल्कुल ही हटा दे तो सही है। आपकी क्या राय है? हो सकता है आप मुझसे बेटर जानते हो, मुझसे अच्छा जानते हो इस बारे में, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज के लिए सिर्फ इतना ही। supreme court की जो भी गाइडलाइंस आएंगी मैं अपने Instagram पर आप सभी को बता दूंगा, जाकर मुझे फॉलो कीजिए। ये मेरे चैनल का लोगो आ गया है, इस चैनल के लोगो पर प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।